देश की सबसे प्रतिष्ठित संघ लोक सेवा आयोग यानी UPSC की परीक्षा में हैदराबाद के डॉक्टर सैयद मुस्तफ़ा हाशमी ने एक रैंक लाकर दीनी तालीम हासिल करने वाले छात्रों के लिए जो मिसाल पेश की है, उसका शानदार रिजल्ट दिखाई देने लगा है। खबर महाराष्ट्र के मलाड से है, जहां महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एंड हायर सेकेंडरी एजुकेशन में 22 हाफिजों ने हाई स्कूल की परीक्षा पास की है। इसमें अबू तल्हा अंसारी ने तिरासी पॉइंट चालीस प्रतिशत अंक हासिल किए हैं। आदाब, नमस्कार, मैं अतीक खान, आप देख रहे हैं द लीडर हिंदी। पहले बात करते हैं सैयद मुस्तफ़ा हाशमी, इसलिए क्योंकि वह भी Hafiz e Quran हैं। Quran कंठस्थ करने के साथ ही उन्होंने अपनी आधुनिक पढ़ाई भी जारी रखी। एमबीबीएस और फिर एमडी करके सर्जन बने और फिर इस साल UPSC की परीक्षा में कामयाबी पाई है। इससे पहले मुस्तफ़ा दर्जनों प्रतियोगिताओं में अवार्ड जीत चुके हैं। मुस्तफ़ा हाशमी की सफलता दीनी तालीम हासिल करने वाले छात्रों को दुनियावी क्षेत्र में आगे बढ़ने का हौसला देती रहेगी। महाराष्ट्र के मलाड में एक मदरसा है, जामिया ताजवीदुल Quran और नूर मेहर उर्दू स्कूल। मशहूर बिजनेसमैन सैयद अली इसके संस्थापक हैं, जिन्होंने दीनी तालीम हासिल करने वाले बच्चों को दुनियावी तालीम दिलाने का इरादा किया। साल 2000 में उन्होंने स्कूल और मदरसे की शुरुआत की। 2011 में तेरह हाफिजों ने हाई स्कूल की परीक्षा पास की। ये पहला बैच था। पिछले 10 सालों से यहाँ सत्तानवे Hafiz निकले हैं, जिन्होंने दसवीं की परीक्षा क्लियर की है। इसमें कुछ हायर एजुकेशन में गए हैं तो कुछ नौकरी में। यहाँ से पास आउट Hafiz इंजीनियर भी हैं, डॉक्टर और फार्मासिस्ट बने हैं। इस बार जिन 22 हाफिजों ने एसएससी परीक्षा में सफलता पाई है, उनमें 14 ने डिस्टिंक्शन के साथ कामयाबी हासिल की है और 8 छात्रों के 60 फीसद से ज़्यादा अंक आए हैं। संस्थान के पर्यवेक्षक Hafiz एजाज ने कहा कि सत्र बेहद मुश्किल था, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से आठ महीनों तक ऑनलाइन पढ़ाई हुई, चार महीने ही ऑफलाइन पढ़ाई हो पाई, लेकिन छात्रों ने कड़ी मेहनत की जिससे उन्हें ये कामयाबी मिली है। इस संस्था के संस्थापक सैयद अली छात्रों की कामयाबी और तालीम के क्षेत्र में अपनी इस कोशिश की सफलता से बेहद खुश हैं। उनकी खुशी वाजिब भी है, इसलिए क्योंकि तालीम को उन्होंने कारोबार का ज़रिया नहीं बनाया, बल्कि समाज को शिक्षित करने के लिए अपने बंगले में पढ़ाई शुरू करवाई थी। देश के अमूमन हर राज्य में मदरसा बोर्ड है, जिसके अंतर्गत मदरसे संचालित हैं। आमतौर पर इनका रिजल्ट अच्छा रहता है, लेकिन आधुनिक शिक्षा के क्षेत्र में इनका प्रदर्शन उतना शानदार नहीं होता जितना मलाड में आया है। यूपी की बात करें तो यहाँ मदरसों को आधुनिक शिक्षा से जोड़ने की कोशिशें तो चल रही हैं, लेकिन उनका रिजल्ट उतना शानदार नहीं है। शायद इसकी एक वजह यह है कि वो मदरसे जो आधुनिक शिक्षा की बुनियाद पर खड़े हैं, उनमें पढ़ाई के बजाय कमाई पर ज़्यादा फोकस हो रहा है।
आखिर में बात करते हैं कर्नाटक की। एक दिन पहले ही कर्नाटक बोर्ड का रिजल्ट आया है। साइंस स्ट्रीम में इल्हाम राज्य की सेकेंड टॉपर बनी हैं। उन्होंने 600 में से पाँच सौ सत्तावन अंक हासिल किए हैं। Ilham Saint Aloysius PU college की छात्रा हैं। उनके पिता मोहम्मद रफ़ीक दाऊद बेटी की सफलता से बेहद खुश हैं। इल्हाम की कामयाबी इसलिए भी काबिल तारीफ़ है कि वो Hijab ओढ़कर पढ़ाई करती हैं। कर्नाटक जहां पिछले साल दिसंबर से छात्राओं के Hijab पहनकर स्कूल कॉलेज आने पर जमकर हंगामा मचा रहा और आखिर में Hijab प्रतिबंधित कर दिया गया, वहां एक हिजाबी छात्रा ने राज्य की परीक्षा में दूसरा स्थान हासिल किया है, इसलिए उन्हें देश भर से मुबारकबाद भी मिल रही है।